Hello hello hello. So अगर आप long-distance relationship में हैं तो आप इंटरनेट की सबसे इफ़ेक्टिव वीडियो देख रहे हैं। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ ये आपको तो वीडियो देखने के बाद ही समझ में आएगा, बट हाँ, अगर आप अपने long-distance relationship को एंड तक चलाना चाहते हो तो इस वीडियो को भी एंड तक ज़रूर देखिएगा। पहले long-distance relationship बहुत रेयर हुआ करते थे। यूजुअली जो लोग आर्मी में हैं या जो लोग की ड्यूटी दूर है उनका शादी के बाद कभी-कभी long-distance relationship होता था, बट रेयर स्टोरीज होती थी। बट इंटरनेट आने की वजह से आजकल मुझे ऐसा लगता है हर पाँच में से दो इंसान का जो relationship है वो लॉन्ग डिस्टेंस है, क्योंकि कई बार हमें अपने आसपास के लोग इतने अच्छे नहीं लग रहे होते और जो हमें इंटरनेट पे या कहीं पे मिलता है इंसान वो हमें अच्छा लग रहा होता है, वो हमारे पास नहीं होता। कई बार शायद मुझे ऐसा लगता है कि वो हमारे पास नहीं होता इसलिए हमें वो ज़्यादा अच्छा लग रहा होता है, क्योंकि जो चीज़ दूर होती है ना उनकी वैल्यू ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू जो चीज़ें हमारे पास होती हैं। तो ये मेरा मानना है, अब शायद मैं गलत भी हो सकता हूँ, तो सो सॉरी फॉर दैट। हम्म, तो सबसे पहली चीज़, अगर आप चाहते हैं कि आप अपने long-distance relationship को बढ़ाएं, आगे तक ले जाएं, वो है इफ़ेक्टिव communication. अब इफ़ेक्टिव communication से मेरा मतलब क्या है, यूजुअली लोग बात तो करते हैं, मैंने कई बार देखा लॉन्ग डिस्टेंस में लोगों को बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा मन नहीं लगता है अगले वाले इंसान के बिना, तो वो क्या करते हैं कि वो फ़ोन ऑन रखते हैं और बाकी काम करते रहते हैं और फ़ोन पे भी बात करते रहते हैं, अपनी पढ़ाई करते रहेंगे, फ़ोन ऑन रहेगा, घर वालों के मतलब ईयरफोन्स लगा के रखते हैं, उसमें कॉल चालू होती है और वो घर वालों से भी बात करते रहते हैं। ये कहीं ना कहीं इफ़ेक्टिव communication में नहीं आता, ये एक्चुअल में आपके relationship की हेल्थ को और ज़्यादा ख़राब कर देता है। आपका relationship ज़्यादा देर तक चल नहीं पाएगा अगर आप ऐसी चीज़ें करोगे ज़्यादा तो। इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा रीज़न है, वो रीज़न ये है कि जब आप ज़्यादा कम्युनिकेट करते हो बट वो इफ़ेक्टिव communication मिसिंग होता है कहीं ना कहीं, तो लड़ाई होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि आप इतनी अच्छी तरह कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे जो आप कर रहे हो या जो आप हो, जिसकी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और आप एक दूसरे की ज़्यादा रहने की वजह से भी आप एक दूसरे की वैल्यू नहीं समझ पाते और फिर वो relationship कहीं ना कहीं डाउनफॉल में आ जाता है। तो अगर आप सच में चाहते हैं कि आप एक अच्छा relationship बनाएं तो इफ़ेक्टिव communication कीजिए। दूसरी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ट्रस्ट एंड ट्रांसपेरेंसी। समझना पड़ेगा कि अगर आपके relationship में ट्रस्ट नहीं है तो आपके relationship की बिल्डिंग बन ही नहीं सकती। ठीक है, हो सकता है कि आप दोनों साथ हों, कहने के लिए relationship में हों, पर वो रिश्ता नहीं कहलाएगा।
ऐसा तो नहीं हो रहा है कि आपको आपके relationship में अपने बॉयफ्रेंड को या गर्लफ्रेंड को अपडेट देना पड़ रहा है कि जी अब मैं बाहर जा रहा हूँ, जब मैं अंदर जा रहा हूँ, अब मैं यहाँ जा रहा हूँ, अब मैं वहाँ जा रहा हूँ। अगर बिना बताए गए तो लड़ाई हो रही है। आपको हर चीज़ कम्युनिकेट करनी पड़ रही है कि मैं ये कर रहा हूँ या अभी इतनी फ़ोन नहीं उठाया था तो इसलिए नहीं उठाया था, यहाँ ये, ये। अगर आप रिश्ता बनाना चाहते हैं तो आपको कहीं ना कहीं आगे वाले पे भरोसा करना पड़ेगा और वो ट्रस्ट बिल्ड करना पड़ेगा। हाउ टू बिल्ड ट्रस्ट में मैंने एक इंडिविजुअल वीडियो भी बनाई है, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को, बहुत इफेक्टिव वीडियो है। जब भी अक्सर लोग कॉल बुक करते हैं और वो long distance relationship के बारे में होती है ना, उसमें ये सबसे बड़ा पॉइंट होता है कि उनका पार्टनर उन पर ट्रस्ट ही नहीं करता। उन्हें हर चीज़ के लिए वैलिडेशन चाहिए, उन्हें हर चीज़ के लिए प्रूफ देना पड़ता है। कई बार चैट्स के स्क्रीनशॉट भेजने पड़ते हैं, कई बार कॉल जो हिस्ट्री है उसके स्क्रीनशॉट भेजने पड़ते हैं, कई बार लोग पासवर्ड रखते हैं एक दूसरे का। अगर आप इतना भी ट्रस्ट नहीं कर सकते कि जो पार्टनर है वो आपके साथ लॉयल रहेगा, तो फिर वो relationship वैसे भी नहीं चल पाएगा लॉन्ग टर्म में। फिर आप उसे घिसाड़ रहे हो relationship को, कुछ नहीं है। और ट्रांसपेरेंसी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ऐसा हो रहा है कि आपका पार्टनर आपसे कुछ छुपा रहा है या आप उससे कुछ छुपा रहे हो, तो इवेंचुअली भले ही उसे ये ना पता चले कि आप क्या छुपा रहे हो, पर ये पता चल जाता है कि कुछ ना कुछ मिसिंग है। और जहाँ पे मिसिंग शब्द आ जाता है वहाँ पे ट्रस्ट जो है वो डगमगाने लगता है, वहाँ पे इफ़ेक्टिव communication नहीं हो पाती। सपोज़ कि मेरी लाइफ में कुछ चल रहा है, वो उससे रिलेटेड नहीं है, मेरे काम से रिलेटेड है, और I am I am feeling low, I am feeling depressed, ठीक है, क्योंकि मेरा काम कहीं डाउनफॉल पे चल रहा है और मैंने ये बात अपने पार्टनर को नहीं बताई है, जिसकी वजह से वो समझ नहीं पाएगा कि यार मेरी फीलिंग क्या है, मैं क्यों डिप्रेस फील कर रहा हूँ। उसको लगेगा कि मैं किसी और वजह से डिप्रेस फील कर रहा हूँ। फिर एक कंफ्यूज मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो जाती है, जो कि आपको नहीं होने देनी अपने relationship में, क्योंकि आप इसे एंड तक चलाना चाहते हो। तो ट्रस्ट रखें और ट्रांसपेरेंसी रखें अगर आप सच में चाहते हैं कि relationship लंबा चले। तीसरा जो मुझे लगता है सबसे इफ़ेक्टिव तरीका है किसी भी relationship को लॉन्ग टर्म तक चलाने का, वो ये है कि आप एक कंबाइंड गोल बनाएं और साथ में उसके ऊपर काम करना शुरू करें। ये मैंने अपने ऊपर ट्राई एंड टेस्टेड है, तो ये वर्क करता है। सो, इससे बहुत ज़्यादा नयापन आ जाता है सभी के relationship में, तो आपके relationship में भी आएगा अगर अभी तक आप नहीं कर रहे हैं तो। कोशिश कीजिए कि एक कंबाइंड गोल बनाइए। सपोज़ कि सपोज़ कि कोई आप हेल्दी गोल बना सकते हैं कि आप दोनों रोज़ सुबह वॉक पे जाएंगे, छः बजे दोनों उठेंगे। सपोज़ कि आप दोनों हेल्दी लाइफस्टाइल नहीं फॉलो कर रहे हैं और आप नहीं आ, आ, कुछ कर रहे हैं अपनी हेल्थ के बारे में, दोनों या तो मोटे होते जा रहे हैं या तो पतले होते जा रहे हैं, जो भी जैसी भी आपकी हेल्थ है, तो आप कोशिश कीजिए कि आप अपने पार्टनर को बोले कि यार हम तुम मुझे उठाना सुबह सात बजे, मैं तुम्हें उठाऊंगा, और दोनों साथ में रोज़ पाँच किलोमीटर या दो किलोमीटर या एक किलोमीटर से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, जैसा आपका हेल्थ लेवल है उस पर फिर हम साथ में वॉक करना शुरू करेंगे। जिससे क्या होगा, आप साथ में अपने गोल्स को हिट करेंगे, जिससे आप एक दूसरे की फीलिंग समझ पाएंगे। या या सपोज़ आप दोनों स्टूडेंट हैं तो आप सोच सकते हैं कि चलो आज हमें ये बुक पढ़नी है, ठीक है, तुम एक घंटा पढ़ो, मैं एक घंटा पढ़ता हूँ, उसके बाद वी विल शेयर कि क्या क्या रहा क्या नहीं रहा और कितना हमने पढ़ा। कोई यूपीएससी की तैयारी कर रहा है या कोई और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है, तो वहाँ पे आप दोनों पढ़ने का टारगेट लगा सकते हैं, जो भी हो सकता है। बट एक कंबाइंड गोल बनाइए, जो गोल उसका भी हो और आपका भी हो एक दिन का, और उस विजन को साथ में देखिए और साथ में उसके ऊपर काम कीजिए, जिससे क्या होगा कि एक नयापन आ जाएगा और कहीं ना कहीं आप दोनों को मज़ा आएगा उसमें करने में, क्योंकि एक एक यहाँ हेल्प भी हो रही है, मोटिवेशन भी आ रही है और कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव काम भी कर रहे हो। हर वक्त बस वो बाबू सोना नहीं कर रहे हो आप, आप दोनों एक दूसरे को ग्रो करने में हेल्प कर रहे हो, जो कि कहीं ना कहीं एक पॉजिटिविटी लाता है relationship में। तो बहुत ज़रूरी है ऐसा relationship बिल्ड करना जिसमें पॉजिटिविटी हो, ग्रोथ हो और ये सारी चीज़ें हों। तो अगर अभी तक आप ये नहीं कर रहे हैं तो करना शुरू कीजिए, it will definitely help you out. Fourth, ये नॉर्मल relationships में भी होना चाहिए, लॉन्ग डिस्टेंस में भी होना चाहिए कि एक अपनी एक इंडिपेंडेंसी बिल्ड होनी चाहिए और दूसरा एक सेल्फ केयर होनी चाहिए, आपका एक खुद का एक सेल्फ केयर रूटीन होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो इवेंचुअली आपके पास आप खोखले हो जाओगे दूसरे इंसान को देते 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 देते, जो भी आप प्यार अफेक्शन दे रहे हो। यूजुअली क्या होता है, लोग लॉन्ग डिस्टेंस में रहते हैं तो अपना वो जितना भी फ्री टाइम होता है या जो भी उनके पास टाइम होता है वो सब उस इंसान को दे देते हैं, जिसकी वजह से एक तो वो इमोशनली इंडिपेंडेंट नहीं हो पाते, जिसकी वजह से वो इमोशनली वीक हो जाते हैं। दूसरा वो सेल्फ केयर नहीं करते तो धीरे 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 अंदर से शैलो होते जाते हैं, खाली होते जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि वो relationship में खोखलापन सा आने लगता है, रोज़ रिपीटेटिव चीज़ें होने लगती हैं, वो इंसान सिर्फ इमोशनली डिपेंडेंट होने लगता है उस इंसान पे, आगे वाले इंसान पे, या वो वाला इंसान आप पे इमोशनली इंडिपेंडेंट होने लग सॉरी <laughs> वो वाला इंसान आप पे इमोशनली डिपेंडेंट होने लगता है या आप उस पे इमोशनली डिपेंडेंट होने लगते हो और आपको लगता है ये प्यार है। ये प्यार नहीं है एक्चुअल में, ये आप फिर आपकी ज़रूरत बन गया है, ठीक है, आप ज़रूरत से उस इंसान से बात कर रहे हो। तो बहुत ज़रूरी है कि आप इंडिपेंडेंट रहो इमोशनली, जिसकी वजह से क्या होगा, आप उस इंसान से ज़रूरत से बात नहीं कर रहे हो, आप उस इंसान से इसलिए बात कर रहे हो क्योंकि आप उसे प्यार करते हो। आजकल मैक्सिमम relationship ऐसे ही हो गए हैं कि जहाँ बस एक दूसरे से अटैच हो चुके हैं, इमोशनली डिपेंडेंट हो चुके हैं, बस पागल होए जा रहे हैं एक दूसरे के पीछे कि हाँ मुझे छोड़ना मुझ मुझे छोड़ना मत, मैं पागल हो रहा है, यही हो रहा है। जिसकी वजह से क्या होता है, relationship में नेगेटिविटी ज़्यादा आती है एज़ कंपेयर टू कि हम एक अच्छा relationship बिल्ड कर पाएँ। एंड फिफ्थ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है frequently make plans for meeting in in a real life. अगर आप फ्रिक्वेंटली मिल नहीं पा रहे हैं, मतलब एटलीस्ट एटलीस्ट महीने में एक बार तो आप मिल पाएँ, ठीक है। अगर आप फ्रिक्वेंटली नहीं मिल रहे हैं, आप छः महीने में साल में एक दो बार ही मिल रहे हैं, तो दोस्त ये relationship नहीं चल पाएगा। सच्चाई ये है, क्योंकि हर एक इंसान रोज़ बदल रहा है, तो आपको उससे रियल लाइफ में मिलके ही कुछ चीज़ें समझ में आएंगी कि जैसे कि मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है कुछ चीज़ें जानना कि आपका पार्टनर दूसरे लोगों को कैसे ट्रीट करता है, आपको पब्लिकली कैसे एक्सेप्ट करता है, अपने फ्रेंड्स के सामने आपको कैसे ट्रीट करता है, अपनी फैमिली के सामने आपको कैसे ट्रीट करता है, दूसरे लोगों को कैसे ट्रीट करता है, अपने से ऊपर के तबके के लोगों को कैसे ट्रीट करता है, अपने से नीचे तबके के लोगों को कैसे ट्रीट करता है। जब उसे गुस्सा आता है, जब वो फेस टू फेस होता है और उसे गुस्सा आता है तो वो शांत रहना प्रेफर करता है या आप पे चीखता है, चिल्लाता है या मारना प्रेफर करता है, जो भी है। ये सारी चीज़ें तभी समझ में आते हैं जब आप वन टू वन किसी से मिलते हो। और जब भी मिलो, ये ये एक टिप दे रहा हूँ कि जब भी आप मिलो हर बार कुछ प्लान मत करो। Sometime go very random and go for very plain things, ठीक है, जहाँ पे एंटरटेनमेंट कम हो। थोड़ा सा अलग है ना ये, पर हाँ ये ज़रूरी है कि अपनी मीटिंग्स को बोरिंग करो, जिससे आप एक दूसरे के साथ कितने इंटरेस्टिंग हो ये आपको पता चल पाए। एंटरटेनमेंट के लिए बाकी चीज़ें रखो मत, फ़ोन मत यूज़ करो, कोशिश करो कि ये देखो कि आप दोनों एक दूसरे के साथ कितने एंटरटेनिंग हो। अगर हो तो बढ़िया है, नहीं हो तो you have to think one more time about this relationship. अगर आप ये सारी चीज़ें कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपका जो long distance relationship है वो बढ़ जाएगा आगे और अच्छा चलेगा। सो होप सो कि this video is really help you out. हमारा channel is all about relationships and mental health, तो कोशिश कीजिए कि आप बाकी वीडियो भी देखें और अगर पसंद आ रही है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट में छोड़ते जाइए I love you Jeet, my my name is Jeet Rathore. So बस इतना ही था ये वीडियो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पहले हम हफ्ते में दो वीडियो लाते थे, अब हम कोशिश कर रहे हैं। देखो मैं प्रॉमिस नहीं कर रहा हूँ, बट मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस हफ्ते के बाद नेक्स्ट वीक से हम एटलीस्ट तीन वीडियो लाएं, हर अल्टरनेट डे पे एक वीडियो हो आप लोगों के लिए। सो सब्सक्राइब करके रखिए, बहुत कुछ धमाकेदार आने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।